लेकिन जो लोग हैं वो सब धन्ने हैं कि आज हम प्रभु के वचनों को देखने जा रहे हैं और प्रभु के वचनों में से समझने जा रहे हैं कि आखिर प्रभु का वचन आज हमसे क्या कहना चाता है हम जब प्रातना में आते हैं तो हम एक उम्मीद लेकर प्रभु के सामने बैठें कि प्रभु मैं आज आपके वचन में से सीखना चाहता हूँ प्रभु आज मैं वो ग्रहन करना चाहता हूँ जो आप मुझे देना चाहते हैं हललुया प्रभु उन वचनों को जो आप चाहते हैं मैं समझ पाऊँ आप मुझे शक्ती दे आप कभी सभी यही प्रातना करते हैं जब वचन में बैठते हैं जब आप वचन में बैठते हैं उससे पहले आपको यह प्रातना करना है कि प्रभु मुझे ताकत दे, मुझे शक्ती दे कि मैं आपके वचन पर चल सकूँ मेरी आखों को खोल कि मैं देख पाऊँ मेरे कानों को खोल कि मैं सुन पाऊँ मेरे हिर्दे को खोल कि मैं घ्रैन कर पाऊँ और मैं अपने जीवन से आपके महिमा कर पाऊँ आपके वचनों पर चल पाऊं हमें ये प्रात्ना करने की ज़रुत है उठा लिये जाने के बारे में कितने लोगों ने सुना है जब हम इस वचन को देखते हैं उठा लिया जाना उसको हमें गौर करना है मैं सच कह रहा हूँ ये वचन हमारे लिए बहुत वंडरफूल बोलोगा अगर हम ज्यान देंगे इन वचनों पर आज मैं बताने जा रहा हूँ येश्यो मसी के तीन आगमन के बारे में और उस आगमन के बीच में एक ऐसा विश्य है जिसको हमें समझना जरूरी है हमें जानना जरूरी है कि हमारा उठा लिया जाना है प्रभीश्य मसी संसार में क्यूं आए येश्यो मसी ने देदारन क्यूं किया पापो से बचाने के लिए हमें पापो से निकालने के लिए ALLELUYAH तो प्रभी येश्यो मसी में आपको बताने जा रहा हूँ तीन आगमन के बारे में जो येश्यो मसी के विश्य में है पहला जो है वो है येश्यो मसी जगत में क्यों आए हमारे पापों से हमें बचाने के लिए हमारे लिए अपने प्राणों को देने के लिए ताकि हम बापों से बचाए जाएं प्रभू कितना धन्न है कि उसने हमारे लिए अपनी जान दी और येशु मसी कहता है मैं तुम्हारा सचा दोस्त हूँ और मैं तुम्हारे लिए अपने प्रान को देता हूँ हललुया और येश्यो मसी ने दोस्तों के लिए अपनी जान नहीं दी बलकि किसके लिए दी क्या हम येश्यो मसी के दोस्तें क्या हम उसकी बात को मानने वाले लोग थे हम तो पापी मनुश्ये थे येश्यो मसी ने किसके लिए अपनी जान दी पापियों के लिए शत्रों के लिए वो परमेशर कितना महान है जिसने अपने शत्रों के लिए हम उसके खिलाफ चले हमने अपनी मर्जी की हमने अपनी इच्छा के अनुसार इश्वारों को तियार किया जैसा हमें पसंद था ने वैसा किया, लेकिन फिर भी प्रबीशूमसे ने धर्मियों के लिए प्राँ नहीं दे, बलकि पापियों के लिए जो उसे दूर थें, अललुइया, तो प्रबीशूमसे च्छी किस के लिए ज़गत में आया, येशूमसे कहता है, मैं धर्मियों को नहीं, बल्कि पाप्यों को भुलाने, पाप्यों को बचाने आया हूँ अमेन यदि आपने मान लिए कि मैं पापी हूँ तो प्रभीश्व मथी आपके लिए आया प्रभीश्य मथी जो पहली बार आए वो क्यों आए ताकि हमारे पापों से वो बचाए हलल्लूया ताकि वो हमारे पाप, हमारे गुनाओं से वो बचा है, इसलिए प्रभीश्य मसी जगत में आए योन्हा उसके एक अद्या के चौदा वचन में क्या लिखा है और वचन देदारी हुआ और अनुगरे और सचाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में डेरा किया और हमने उसकी ऐसी महिमा देगी जैसी पिदा के एक लोटे की महिमा हाललुया हम यहाँ पर देखते है प्रभीश्य मसी कैसे आए? देदारन करके येश्य मसी ते अपने विश्य में क्या कहा? मैं मनुश्य का पुत्र हूँ कौन हूँ? मनुष्य के पुत्र का मतलब क्या है क्या वो परमेशर नहीं मनुष्य के पुत्र का मतलब उसने शरीर देदारन किया वो मनुष्य बनाए संपून डिती से हललुया और हम पापियों के लिए जो उसके शत्रू थे उस परमेशर की जरुवत थी उस मनुश्य की जरुती जो पौवित रहो आदम ने गुना किया, गुना किसने किया? मनुश्य ने और इसकी बर्पाई किसको करनी थी? मनुश्य को लेकिन मनुश्य में योगता नहीं थी कि हुमारे पापों की बर्पाई करे इसलिए येश्य मसीज स्वेम मनुश्य बनकर जगत में आये तो मैंने आपको पहले पता है सबसे पहले प्रभीश्य मसी जगत में क्यों आए? हमारे पापों के लिए. बोलो. मेरे पापों के लिए प्रभीश्य मसी जगत में आया. जो पहला आगमन ईश्य मसी का हुआ था. जो ईश्य मसी ने देदारन किया. वो किसके लिए था? वो किस के लिए था? मेरे पापों के लिए हललुया अब जब हम देखते हैं यहाँ पर मैंने आपको बता कि तीन परकार के आगमन के बारे में मैं आज आपको बताऊंगा और जो पहला आगमने मैंने आपको बता है वो क्या था? देधारन था यानि कि येश्यो मसी ने क्या किया? देधारन किया अब हम जब दूसरे आगमन के बारे में देखते हैं तो दूसरा जो आगमने वो है गुपत आगमन जिसके विशमें आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ पहले येश्यो मसी संसार में पापियों के लिए आए और फिर येश्यो मसी गुपत रीती से जगत में आएंगे और येश्यो मसी फिर से जगत में आकर डेरा नहीं डालेंगे वो देधारन नहीं करें क्योंकि उन्होंने पहले से ही देधारन किया है अब येश्यो मसी को बार बार देदारन करने की जौरत नहीं है क्योंकि उसने एक बार देदारन किया है अब वो देदारन नहीं करेगा तो जब हम वचन देखते हैं वचन में हम जब देखते हैं तो प्रभु का वचन कहता है येश्यो मसी ने स्वयम कहा उस दिन उस गड़ी के विशे में कोई नहीं जानता येश्यो मसी जो दूसरी बार आने जा रहा है वो गुपत आगमन उसको सिक्रेट कमिंग कहते है अब मैं आपको बताना चाहता हूँ हनोक कब उठा लिया गया हनोक कब उठा लिया गया जब आप बाइबल में देखते हो तो हनोक नू के जाज बनाने से पहले या फिर बड़ी विपत्ती आने से पहले जो जल प्रलाया था उससे पहले उठा लिया गया ये जो हनोक है हनोक को परमेश्वर ने विपत्ती आने से पहले इसी लिए उठाया क्योंकि परमेश्वर बताना चाहता है कि परमेश्वर फिर दुबारा जब जगत में आएगा जो गुप्त रिती में उसका आगमन होगा उस समय वो अपने लोगों को उठाएगा हमारा उठा लिया जाना तैह है क्योंकि बाइबल कहती है निचे होगा इसके बारे में समय नहीं दिया गया है बाइबल केहती है प्रियेश्व मसेनी का मैं चोर के समान आऊंगा तुझ पर आप पड़ूँगा जब तुम्हें मालूम ही नहीं होगा ऐसे समय में आऊंगा दुलहन को उठाने के लिए ये दुलहन कौन है जो उसके लहु के द्वारा दोए गए है जो पुवित्र जीवन जी रहे हैं जो प्रतेक दिन खड़े हैं प्रभु के साथ उसके राज्य में जाने के लिए बाइबल में क्या लिखा है है नो क्यूं उठा लिया गया क्यूंकि वो परमेशर के साथ साथ चलता था उसके बारे में गवाई क्या दी गई है वो किसके साथ चलता था हललुया हनोक इसी लिए उठा लएगा क्योंकि वो परमेशर के साथ साथ चलता था और हनोक उस किस्ती से पहले उस बड़े जल्ड प्रले से पहले हनोक उठा लिया गया अब दूसरी बार ये शुमसी क्यों आएंगे दूसरी बार उन लोगों के लिए जो लहू से दोए गए हैं और जो उसकी चाप पर चलते हैं अललुया उनके लिए जो उसके साथ साथ रहते हैं उनके लिए जिनों ने अपना चुनाव सही किया और उस खुदा के साथ परते एक दिन अपने जीवन को जी रहे हैं जो जागते रहते हैं इसलिए जाग जरा दुलहन दुलहा आने वाला है इस बात को आपको नोट करना है प्रभी शुमसी दूसरी बार आने वाला है कैसे आएगा फिर से दुबारा जनम नहीं लेगा बहुत सारे लोग बहुते हैं येशुमसी दुबारा आ चुका है नहीं येशुमसी ने एक बार जनम लिया हमारे पापों के लिए अब देदारन करने की जरुरत नहीं है अब जरुरत नहीं कि प्रभी शुमसी दुबारा से जगत में देदारन करें क्योंकि उसने देदारन किया है जो दे में काम था वो सारा कंप्लीट कर चुका है अब येशुमसी किस के लिए आने वाला है दुलहन के लिए मैंने आपको पहले ही बताया जब हम बाइबल में देखते हैं परमेश्वर ने जल प्रले से पहले हनोक को उठा लिया क्यूं? क्यूंकि हनोक परमेश्वर के साथ चलता था अललुया मुझे चेक करना है कि हमें परमेश्वर के साथ चल रहा है बाइबल में लिखा है ऐसे दुख, ऐसी समस्य है ऐसी तकलीफे आने वाली इतनी बड़ी घटनाए होने वाली है ना तो पहले कभी हुई थी ना फ्यूचर में कभी दुबारा देखोगे ऐसी बड़ी भी पत्ती आने वाली है लेकिन उससे पहले क्या होगा उससे पहले उठा लिया जाएगा जिस प्रकार नू के उस किस्ती से पहले हनोक को उठा लिया गया वो हमारे लिए प्रतीक था आने वाली कलीस्या के लिए आने वाली दुलहन के लिए पुराने नियम में एक हनोख है जिसको उठा लिया क्योंकि वो प्रमिश्र के साथ चल रहा था वो आने वाले समय की पीड़ी की लोगों के लिए आने वाले लोगों के लिए येश्यो मसी के लहु के दोरा दोए जाने वाले लोगों के लिए एक चिन था कि जिस प्रकार जल प्रले से पहले हनोक उठा लिया गया ठीक उसी प्रकार बड़े और महान कलेश से महा कलेश से पहले अपनी दुलहन को प्रभीश मसी उठा लेगा कितनी खुशी की बात होगी कितनी खुशी की बात होगी हम काम कर रहे होंगे प्रवू उठा लेगा पर सब नहीं उठाए जाएंगे सब का उठा लिया जाना नहीं हो पाएगा क्यों? केबल वही उठा लिये जाएंगे जो उसके चुने गए हैं जो उसके लिये जीते हैं जो उसके राम की महिमा करते हैं जब आप दस कुवारियों के बारे में देखते हैं मतिर ची सुस्माचा उसके 25 अध्याय में एक से 13 में वहाँ पर आप सपश्ट देखोगे वहाँ पर क्या हुआ कितनी दुलन थी कुवारिया कितनी थी दस कुवारिय थी यह जो मैसेज यह वो रैप्चर का है दस कुवारिया थी दसों को मालूम था हमारा ब्या होने जा रहा है हमारा विवा होने जा रहा है वो दसों क्या कर रहे थे तियार हो चुके थे तियार कितनी थी सारे तियार थे जितनी भी थे दस्तु के दस त्यार थे क्योंकि उनको मालूम है कि दुला आने वाला है लेकिन पांच के पास patience कम था अब उन्होंने सोचा कि अब दुला आने में बड़ी देर कर रहा है उनके पास कुपी में तेल नहीं था इसका मतलब दुले की प्रतिक्षा वो कर रहे है लेकिन जब दुला आने में देरी करता है तो क्या हुआ उनके पास तेल की गटी होने लगी जब तेल की गटी भी तो वो क्या करते है वो कहते हैं पांच दुलनों को जिनके पास तेल था वो तियार थी वो रेडी थी तेल का मतलब क्या है तेल का मतलब है पवित्रात्मा से बरना अललुया तेल का मतलब उसकी इच्छा पर चलने वाले लोग जो पवित्रात्मा से बरे हुए हैं तेल का मतलब यह नहीं कि आप चर्च में आए और हम उचलने लग गए हम बहुत अन्यवाशा बोल रहे हैं तो मै मैं उठा लिया जाओंगा नहीं मैं बहुत आत्मा में बोईश्वानी कर रहा हूं उठा लिया जाएगा बिल्कुल नहीं ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि मतिरची सुस्माचार साथ अध्या में क्या लिखा है उससे में बहुत सारे लोग क्या कहेंगे हे प्रभु हमने आपके नामे दुष्टा आत्माई निकाली हमें आपके राज्ये में आने दे हमने बीमारों को चंगा किया लेकिन प्रभु की और से क्या जवाब आएगा मैंने तुम्हें कभी नहीं जाना हाललुया सोचिए वो लोग चंगा करने वाले लोग भी हैं सोचिए वो लोग बहुश्वानी करने वाले भी हैं वो लोग बहुश्वानी करने वाले हैं अन्यबाशा सब कुछ उनकी लाइप में है लेकिन वो रह जाएंगे क्यूं क्यूंकि यो प्रभु की इच्छा पर नहीं चले पवित्रात्मा के फल को हम जानते हैं परमेशन इस चीज की चेश्टा करता है कि हमारे जिन में हो हो और पवित्रात्मा जिसके पास है उसका चिन क्या है अगर आप कहते हों कि मेरे पास पवित्रात्मा मुझे मिल चुका है उसका चिन क्या है आत्मा के नौफ़ अगर आपकी लाइप में है तो पुईत्रात्मा आपके साथ है आपको पुईत्रात्मा मिल चुका है लेकिन आप बहुत कुछ आत्मा में कर रहे हैं उचल कूद कर रहे हैं लेकिन अपनी लाइफ को सईसे नहीं जी पा रहे हैं आप पवित्रात्मा से बरेवे लोग नहीं हैं, आप फस चुके हैं, क्यूंकि परमिश्र अपने लोगों को चाता है, जो उसके साथ चलते हैं, अललुया, कितनी सुन्दर बात हैं आपे, पांच लोग जिनोंने अपनी त्यारी की थी, पांच दुलहने वो रेडी तो थी, त त्यार तो थी, लेकिन उनकी त्यारी नहीं थी, आप इस बात को देख रहे हैं, हुआ क्या इन दुलहनों के साथ, ये सब प्रतिक्षा कर रहे हैं, दस सो प्रतिक्षा कर रहे हैं, क्या हुआ, किस कारण से ये लोग उस समय रेडी नहीं हो पाए, किस कारण से वो त्यार न यहता म Nós आने में धेरी हो रही थी आप समझे इस बात को किसके लिए थी तो झब दुले कि आने में देरी हुई तब जब दुले के आने में करी तो नहीं को वही आने में धुलाथ mejorar है हम अपनी दुन्या में खुऑ जाते हैं वह मगन हो चुके अपने परिवार अपने घर में लोगों के साथ सब के साथ दुनिया में एक फस चुके हैं पहले रेडी थी लेकिन जब प्रतीक्षा उनकी खतम हो गई अब उनका सास तूट गया अब जब पैशेंस खतम हो गया तो उन्होंने क्या कर दिया जैसे सास तूट गया वैसे ही धुला आ गया लेकिन पाँच ऐसी थी जिन्नोंने अंद तक जब तक धुले ने नोक ने किया तब तक वो तियार थे अलेलुया यह पहुत आत्मा का मतलब क्या है तेल लेने का मतलब क्या है पीठ पे उठा कर हम तेल लेके जाए सरसो का तेल हैं तेल का मतलब है वो बने रहे उन्होंने अपने तेल को गटने नहीं दिया बाइबल कहती है आत्मा को ना बुजाओ आलेलुया जो आत्मा हमें मिला है वो आत्मा इसलिए मिला ताकि हम परमेशिर क्या क्या को पूरा कर सकें उसके साथ जी सके कहीं बार हम अपने पेशेंस को खो देते हैं अपने दीरच को खो देते हैं और दीरच किसका फल है आत्मा का पहुजर आत्मा का जो फल है वो है दीरच, हललुया इसकी उनके अंदर कमी है अब उन्होंने सोचा बहुत देर हो रही है जब आएगा तो हम तब तब त्यार हो लेंगे ये शुमसी ने का उस गड़ी के बारे में कोई नहीं जानता प्रभु के दास कहते है उस दिन के विश्य में कोई नहीं जानता है सोच लीजिए हनोक को परमिशर ने पहले से नहीं बोला था कि हनोक इतने तारिकों में आऊंगा तुझे उठा लूँगा परमिशर को जो पसंदाया खुदा ने उसको किया क्या किया उस आने वाली घटना से पहले उस जल प्रले से पहले फनोक को प्रमिशर ने उठा लिया हम इसको दूसरा आगमन तो नहीं कहते क्यों कि ये सिक्रेट कमी है ये गुपत आगमन है वो गुपत आगमन उसके अपने लोगों के लिए है को ने उसके अपने लोग, जिनों ने उसको घ्रहन किया है, हललुया, जो उसके लिए रेडी है, जो उसके लिए तियार है, जिनका सास प्रवु में बना हुआ है, वो संसार की बातों में फसे नहीं है, बाइबल कहती है, वो मत्माले पन में नहीं फसेंगे, संसार की लोगों मसी आने के बाद ना जाने के इतना समय हो गया अभी तो 2000 साल से उपर चला गया लेकिन फिर भी प्रवीश मसी ने अभी तक रैप्चर नहीं हुआ है रैप्चर के दिन क्या होगा मालूम है आपको मती 24 का 2441 यह दो वचन पढ़े उस समय दो जन खेत में होंगे एक ले लिया जाएगा और दुसरा छोड़ दिया जाएगा दो सत्रियों चक्की पीस्ती रहेगी एक ले लिया जाएगी और दुसरी छोड़ दिया जाएगी आमिन ओके, जब दस कुवारिया थी तो कितने छोड़े गए और कितने ले लिए गए पांच, अब यहाँ परवचन क्या कहता है, दो क्या कर रहे होंगे खेत में, काम कर रहे होंगे, एक उठा लिया जाएगा, दूसरा छोड़ दिया जाएगा, और दो चक्की पिस्ती होगी, क्या लोटे नहीं, तो क्या होगा, किसी की पत्नी होगी, जो जिसको आपने बजार बेजा, सब्जी लाने के लिए, बजार से गायब, प्रभु ने उठा लिया, क्या होगा, किसी का पती यहां से दिल्ली चला गया था, सेभ बेजने के वह वहाही पे गाया, क्या होगा, हम F.I. F.I.R. करने जाएंगे कि ने है कुछ समय तक तो हम F.I.R. करने जाएंगे ओ मेरा पती गुम हो चुका है मेरी पतनी जा चुकी है पता नहीं इसने मिरे को दोखा दे दिया हो कहां चली कि इसके साथ बाग गई होगी बहुत सारी बाते होगी क्योंकि उठा लिये जाने में बह से बरे है हललुया मैं आपको सच कहता हूँ पवित्रा आत्मा के वर्दानों से जादा पवित्रा आत्मा के फल के लिए हमें रोज प्रात्मा करना चाहिए क्योंकि वर्दान से गमंड हो सकता है लेकिन फल से हमें कभी गमंड नहीं हो पाएगा क्योंकि प्रेम कभी गमंड से बचाना था ठीक उसी परकार बड़ी विपत्ति आने जा रही है बड़ी समस्य आने जा रही है बाइबल कहती है सूरज अंधियारा हो जाएगा सब कुछ तारों की शक्तिया हिलाई जाएगी यानि कि एक बड़ी विपत्ति लोग की लाइप में आने जाएगी सोचिए उसमें प्रभु के लोग पहले उठा लिये जाएंगे ताकि बड़ी विपत्ति में ना प्रवेश करें अलेलुया प्रभु के लोग इसलिए उठा लिये जाएंगे जिस परकार हनों को उठाया ताकि बड़ी विपत्ति में ना फसे हनों को तो जल प्रले से बचाया लेकिन हमें बड़ी भी पत्ति उससे कहीं गुना बड़ी भी पत्ति उससे बचाने के लिए पहले क्या होगा रैप्चर होगा, हम उठा लिए जाएंगे और हम क्या करेंगे पत्नी बजार गई होगी बच्चे कहीं गई होंगे, बच्छों का भी रैप्चर होजाए हम डूडने लग जाएंगे हम केस करने लग जाएंगे लेकिन बाद में पता चलेगा कि वो तो रैप्चर हो गए, वो तो उठा लिये गए क्यूंकि भारत के अंदर हो सकता है की सौ लोगो हो सकता है दूसरे देश में पचास लोग हो, हो सकता है कोई दो या तीन हो, लेकिन रैप्चर के समय जब उठा लिये जाएंगे, बाद में समझ आएगा, कि हाँ, मैं तो व्यर्थ में केस करने चला गया था, मैं तो व्यर्थ में डूंड रहा था, वो तो उठा लिये गए, अगर पती उठा लिया गया, पत्नी नहीं उठा लिया गयी तो क्या होगा, बताइए, जिस बात का दुख होगा, विश्वासियों को, हमें दुख इस बात का होगा, क्योंकि पती तो उठा लिया गया, लेकिन मैं रह गया, ये जो पांच कुबारिया थी, वो क्या कर रही कि जिनको उठा लिया गया था जिन इंऑ को जिस दुलहन को दुले Ovidिंति करने लगे जो कहने लगे दर्वाजा को लो दर्वाजा को लो दुब मुनु क्वर्ण बंद खुका था क्योंकि रेडी पांच थी और उन्हों को ले गए जिन्होंने पहले से ही तियारी की थी जिनके अंदर दीरज था जिनकी कुपी में तेल था वो उठा लिए गए लेकिन पांच किस बात के लिए रो रही थी क्या वो लोग चले गए उसलिए रो रहे थे वो तो चले गए हम दुवारा नहीं देखेंगे वो अपने ले रो रहे थे क्योंकि वो पांच रहे गई थी आपको मालूम है अगर हम उठा नहीं लिए गए तो बड़ी विपत्ती से ओकर हमें गुजरना है इसका मतलब ये भी नहीं है कि अब आगे आने वाले समय में कोई विश्वासी नहीं रहेगा क्योंकि येश्व मसी पर विश्वास करने के लिए तो जब तक येश्व मसी का आगमन नहीं होगा दूसरा आगमन जिसको हम कहते हैं येश्व मसी फिर बादलों में से फिर से आने वाला है जब येश्व मसी उठा लिए गए बादलों में तो दो दूत वहाँ पर नजर आये थे उन्होंने क्या कह? जिस परकार तुम उसे जाते वे बादलों में जाते वे देख रहे हो ठीक उसी परकार दुबारा वापिस आते वे देखोगे घुप्त आगमन में कोई देखेगा नहीं कि मसी कब आया और कब उसके लोग उठा लिए गए लेकिन जब दूसरा आगमन होगा उस समय सारी आखे देखेगी बाइबल कहती हरे कुल के लोग चाती पीटेंगे क्योंकि आग उसके आगे आगे बसम करती भी आएगी अगर हम एक वचन देखेए आपर वचन कहके था मर्कुस उसका 13 देखा 26 वचन याद रखना इन तीन पॉइंट को पहला येश्यो मसी जगत में क्यों आया दूसरा गुपता आगमन क्यों होगा तीसरा दूसरा आगमन कैसे होगा इस बात को आप लोगों ने याद रखना ठीक है पढ़े सब लोग मनुश्य के पुत्र को बड़ी सामर्थ और महिमा के साथ बादलों में आते देखेंगे कैसे देखेंगे सामर्थ और महिमा के साथ आते वे देखेंगे हरे कुल और जाती के लोग देखकर हैरान होगे कि ये ये येश्यो मसी आया बहुत सारे लोग उसको पैचान तो लेंगे लेकिन खेद होगा उनको क्योंकि उन्होंने उस व्यक्ति को नहीं पैचाना, उस व्यक्ति को ग्रहन नहीं किया, जो सच में जगत का उद्धार करता है, उससे में खेदित होंगे, क्योंकि उन्होंने पहले प्रभी शुमस्य को ग्रहन नहीं किया, पर जिन्होंने ग्रहन किया और उसके लिए तियार नहीं रह के 11 वचन में पड़ो यहाँ पर लिखाएं और उनसे काहे गलीली पुर्शो तुम क्यों खड़े आकाश की और देख रहे हो यही येशु जो तुमारे पास स्वर्ग पर उठा लिया गया है जिस रिती से तुम ने उसे स्वर्ग की और जाते देखा है उसी रिती से वो फिर से आएगा हालेलुया जैसे येशु मसी को स्वर्ग में उठा लिया जाते वे देखा यहाँ पर प्रभु के दूद कहते हैं वो फिर से आएगा आमेन आप समझ रहे इस बात को अपने लोगों का दुलन का उठा लिया जाना क्यों है क्यों प्रभु दूलन को उठाएगा औरो की तरह क्यों संसार में नहीं रखेगा प्रभु प्रभु के साथ चलने के बाद भी प्रभु को उठाने की ज़रुद क्या है फिर साथ चलता तो ठीक है दुनिया में जैसे मुसा मरा, अन्य लोग मरे पॉलस मरा, वैसे भी तो मर सकते हैं वो भी तो चल रहे थे, अगर हम सोचें हाँ साथ चलना बहुत जरूरी, अच्छा पॉइंट यहापन बताया है इस बात को याद रखना क्यों प्रभीश मसी उठा लेगा क्यों यूँ ही संसार में हम उसके साथ चलने के बाद भी बहुत सारे लोग तो ऐसे जो मरते हैं इस दुनिया से चले जाते हैं लेकिन उठाएगा क्यों क्या कारण है आने वाली बड़ी विपत्तियों से बचाने के लिए प्रभू नहीं चाहता कि उसके जो दुलहन जो त्यार है जिन्होंने इशुमसी के लहू के दर अपने आपको पवित्र किया है जो शुद हो चुके प्रभू नहीं चाहता कि वो उस विपत्ति में पड़े इसलिए प्रभू जैसे हनोक को जल प्रले से पहले उठाया उठाये जाने का कारण सिरफ यही था क्योंकि जल प्रले होने जा रहा था पर्मिशन नहीं चाहता था कि हनोक भी जल प्रले में जाए हललुया और आज जो गुप्त आगमन खुदा का होगा जो प्रभू उठाएगा वो क्यों उठाएगा यह उठा लिया जाना क्यूं है ताकि उसके लोग आने वाली भी पती में ना पड़े आपको मालूम नहीं होगा इतने बयानक तकलीफ और दुख आने वाले है बड़े अकाल होंगे बड़ी मामारिया होगी प्रभू के लोगों को काटेंगे येशो मसी के नाम में जो गवाई देंग उनको जीवित रहना मुश्किल होगा क्या उठा लिये जाने के बाद कोई विश्वासी संसार में नहीं बचेगा ये जो पांच रह गई है अब ये मत सोचना कि हमेशा के लिए रह गई है इनके पास अब तकलीफ और दुकों से होकर गुजरने का समय आ चुका है ये रोएंगे किस बात के लिए कि मैं रह चुका हूँ हो सकता है कि वो पशेताब करें और प्रभु के साथ जीए लेकिन वो संसार में जीना आसान नहीं होगा क्यूंकि ऐसी बड़ी विपत्ती होगी बड़े बड़े जूठे बहुशे दखता होंगे बाइबल कहती है अंत के समय में ऐसी तकलीफ होगी हम से भी नहीं पाएंगे और उस समय चाए गर्वती मैला हो तब भी उस पर रहम नहीं किया जाएगा कोई रहम किसी पर नहीं होगा लेकिन उस से पहले प्रव अपने लोगों को उठाएगा लेकिन उस से पहले प्रवी शुमसी अपने लोगों को उठाएगा जो दुलहन रेडि है उसके लिए जो त्यार है वो आने वाली पती से बचाने के लिए उनको उठाने के लिए जाएगा जैसे हनो को उस जल प्रिले में जाने से पहले बचाया उसको उठा लिया ठीक वैसे ही वो हमारे लिए प्रतीक है कि जो कलीसिया येश्वमसी के लोगों के द्वारा जो दोए गए हैं हम उठा लिए ज रखा है यदि किसी की बात शादी के लिए लगी हो अगर उसका चरितर सही ना हो क्या वो दुला उसको लेकर जाएगा क्या दुला खुश हो जागा मेरी पतनी तो पता नहीं कितने के साथ रहती है मैं उसके साथ शादी करने जा रहा हूं ऐसा बोलेगा वो उसी समय छोड़ देगा क्योंकि कोई भी दुला नहीं चाहता कि उसकी पतनी अपवित्र हो कोई भी दुला ये नहीं चाहता कि उसकी पतनी दुसरों के साथ रहती हो इसलिए दुला चाहता है कि सदेव उसकी पतनी वो पवित्र हो जब मनुश्य इस परकार चाहते तो हमारा खुदा कैसा क्यों न चाहेगा हमारा परमिश्र और भी पुवित्रताई को चाहता है दुलहन का मतलब क्या है? पुवित्रताई, हालेलुया दुलहन का मतलब यही है कि उसके पवित्र लोगों को उसके लहु के द्वारा दोए गए लोग, उसकी इच्छा पर चलने वाले लोग, पवित्र आत्मा से बरे वे लोग और जिनकी पास कुपी में तेल है, वो लोग उठा लिये जाएंगे, क्योंकि वो उसकी धुलहन है हललुया इस शब्द को आप लोग ने सुना होगा बाइबल से बुलाए गए तो बहुत हैं, लेकिन चुने वे थोड़े विश्वासी तो बहुत हैं, लेकिन दुलहन थोड़े और मैं आपको यही बता रहा हूँ, कि येश्यो मसी का जो जुगुपत आगमन है वो इसी लिए उने जा रहा है, ताकि उसके लोग उठा लिये जाएं, दुलहन उठा लिये जाए और दुलहन इसी लिए उठा लिये जाएगी, ताकि आने वाली विपत्यों से बचे गिंती करना मुश्किल हो जाएगा, मरेंगे ये नहीं, बलकि मारा भी जाएगा, विश्वासियों को लेकिन प्रभू ने अपनी दुलहन को पहले ही उठा लिया है, वो आजाद हो चुके हैं, हमें किसके लिए त्यार होना है, रैप्चर के लिए, ताकि हम आने वाली भी बत्यों से बचे अगर हम उसमें रह गए, तो उस समय रोना होगा, चीखना होगा, अम प्रभू को कहेंगे प्रभू, तो मुझे उठा ले, प्रभू हमें उठाएगा नहीं, लेकिन उसके बाद एक बात होगी, जिसको मैं समझना है, उसके बात क्या होगा, हम एक वचन यहां पर देख सकत लेकिन अब उनको मौका था कि उस तकलीफ में होकर गुजरें उस समय भी प्रभु के लोग होंगे उस समय बहुत सारे लोग पश्टाएंगे और कहेंगे कि प्रभु मेरी पत्नी चले गए, मेरे पत्नी चला गए लेकिन प्रभु मुझे छोड़ दिया, वो अपनी जीवन को जीने की कोशिश करेगा वो पवित्रात्मा की इच्छा कि उससार चलने की कोशिश करेगा लेकिन क्या होगा, बड़ी भी पत्ती, बड़ी तकलीफ है सताव उनकी लाइप में होगा, ये सताव कुछ नहीं हो जो हमारे साथ आज हो रहा है गाहँवालों ने बाइकोट किया तो बहुत बड़ा सताव है बोल देते हैं मेरा पड़ोसी मेरे से नफरत करता है करके बड़ी बाते बना देते हैं लेकिन उससे में ऐसा नहीं होगा, पड़ोसी आपको काटेगा लेकिन लोग आनंद मनाएंगे कि एक व्यक्ति येश्यो मसीवाला मर चुका है उससे में सोची कैसा हमारा दीरज हो सकता है लेकिन जो विपत्ति में जाएंगे, उन में से वो लोग दन्य होंगे जो अंतक दीरज धरेगा अलेलुया अब क्या होगा, हमारे परमेश उसके बाद क्या होगा, दूसरा आगमन होगा दूसरा आगमन क्यों होगा, इसी लिए कि संसार में जो तकलीपे लोगों ने अपने लोगों के लिए दी है उन लोगों का साथी साथ परमेशर नाश भी करेगा और उस समय जो दूसरा आगमन होगा, वो इसी लिए होगा ताकि वो परमेशर पूरी पृत्वी का नयाए करें, हर एक व्यक्ति का नयाए करें बाइबल कहती है, आग उसके आगे-आगे बसं करती भी आएगी सब कुछ तबा करते भी दुनिया के लोग देखेंगे पूरी दुनिया उसको देखेगी चाती पीटेगी, मैंने क्यों इश्यू मसी पर विश्वास नहीं किया गुप्त आगमन में तो ऐसा नहीं हुआ था गुप्त आगमन में तो केवल विश्वासियों को पता चला कि वो चले गए लेकिन जो दूसरा आगमन होगा वो हमारे पापो को उठाने के लिए नहीं होगा अगमन किसके लिए है हमारा नियाई करने के लिए अपने धूतों के साथ आएगा, वो अकेला नहीं आएगा जैजेकार की ललकार होगी वहँआ पर और जो पूरी दुनिया में जो लोग बचे हुए हैं वो सब लोग प्रभीश मसी को देखेंगे और जो येश मसी का दूसरा आग्मन है वो क्यों है? वो नयाय करने के लिए है ना कि पापो को शमा करने के लिए जितनों ने उसको ग्रहन किया उन्होंने येश मसी को कुरूस चड़ते वे पापो को उठाते वे हम सबने देख लिया है उसने हमारे पापो को उठाया है आपको विश्वास करना है अललुया यह है जो उसका देधारन है और जो दूसरा गुपतागमन उसमें क्या है दूसरे गुपतागमन में प्रविश्व मसी क्यों आ रहे है क्यों ये शुमसी आएंगे अपनी दुलहन को उठाने के लिए और दुलहन को क्यों उठाना है क्योंकि बड़ी भी पत्ती आने जा रही है और दुलहन कौन है जो पवित्रात्मा से भरे वे जो इसकी इच्छा पड़ चलते है और जो तीसरी बार ये शुमसी जो आने जा रहे जिसको हम दूसरा आगमन कहते है वो दूसरे आगमन में शुमसी क्यों आएगा नयाय करने के लिए क्योंकि बाइबल कहती है हमने पहली बार उसको कुरूस पर चड़कर हमारे लिए पापों को उठाते वे देखा अब दुबारा ये शुमसी क्रूस पर चड़ने के लिए जंसार में नहीं आएगा अगर हमने पाप किया है तो हमारा नयाय होगा समझो जिस दिन रैप्चर आ गया उसके बाद बड़ी विपत्ती का समय आने जा रहा है अब उसके बाद कोई चांस नहीं होगा हम रोएंगे पीटेंगे हाँ प्रभू के साथ हमें भनी रहना हो सकता है उसमें कुछ लोग होंगे जो बचाए जाएंगे जो दुख और तकलिपों से उकर गुजरेगे दूसरा जो आगमने वो हमारे न्याए के लिए ना की कुरूस पर हमारी पापो को उठाएगा अब दुबारा ये शुमस्य हमारे लिए नहीं मरेगा अब वो शत्रों के लिए कुरूस पर फिर से नहीं चड़ेगा क्योंकि बाइबल कहती है अब दुबारा प्रभी शुमस्य कुरूस पर हमारे पापो को उठाते वे नहीं दिखेगा बिना पापो को उठाएवे ये शुमस्य दिखने जा रहा है क्योंकि अपने लोगों का उदार करने के लिए जिन्हों ने धीरज दराए बाइबल कहती है उसका उदार होगा अब वो धीरज दरने वालों के लिए प्रभी शुमस्य संसार में आएगा और उन लोगों के लिए जिन्हों ने ये शुमस्य का स्विकार ने के लिए उनके लिए भी प्रभी शुमस्य आएगा और एक बार ये शुमस्य का आना निश्चित है ये शुमस्य का दूसरा आगमन जरूरी है उससे पहले प्रभीश्य मसी गुप्त रिती से आने वाला है क्योंकि इश्य मसी ने कहा मैं चोर के समान आऊँगा, मैं चोर की नाई आऊँगा जिसका मतलब है चोर आकर क्या करता है अच्छी अच्छी वस्तों को ले जाता है उसी परकार अपने लोगों के लिए कर जाएगा जो उसके लिए तियार है इस बात को आपको नोट करना है और प्रभु से प्रातना करना है अब प्रभु से आप क्या प्रातना करोगे जब प्रभीश्य मसी गुप्त आगमन में आएगा जब गुपत रिती से प्रभीश मसी उठा लें के लिए आएगा उस समय आप किस दशा में होने चाहिए आप क्या सोच रहे है एक व्यक्ति स्वैम कहता है जब प्रभीश मसी का गुपत आगमन होगा जब उठा लिए जाने का समय है वो बोलता है कि काश में उस समय प्रातना में होगा तो कितना अच्छा होगा प्रभीश मसी के गुपत आगमन में में प्रातना में होगा तो कितना अच्छा होगा आप लोग दियान से सुन रहे हैं वो वेक्ति ये कहता है कि प्रवीश मसी के गुप तागमन में मुझे प्रातना में होना जरूरी अगर मैं प्रातना में होगा तो उठा लिया जाओंगा तो वो क्या कहता है कितना अच्छा होगा अगर मैं प्रातना में होगा क्योंकि बाइबल में क्या लिखा है जब हम पहले वचंग पढ़ रहे थे वहाँ पर क्या लिखा है मती 24 के 40 में उस समय दो जन खेत में होंगे एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा दो सित्रियां चक्की पीस्ती होगी एक ले ली जाएगी और दूसरी छोड़ दी जाएगी तो एक वेक्ति जब इस प्रकार कह रहा था कितनी अच्छी बात है कि उस समय हम में प्रातना में होगा तो कितना अच्छा होगा मैंने बोला अगर कितनी अच्छी बात होगी अगर आप प्रातना में होने के बाद भी उठा लिये नहीं जाएंगे सबसे बड़े दुखी बात तो यह होगी कि आप प्रातना में होगे लेकिन उठा लिये नहीं गए दूसरा तो खेत में एकान कर रहे, यहां पर क्या लिखा एक दो चक्की पीस्ति एक उठा ली जाएगी, दूसरी छोड़ दी जाएगी क्या वहां पर लिखा है, दो प्रातना करते होंगे, एक प्रातना में छोड़ दिया, दूसरा उठा लिया गया क्यों उसके साथ चलना हमारे लिए जरूरी है हनोक प्रभु के साथ चलता था इसलिए उठा लिया गया प्रातना में तो बहुत सारे लोग होंगे उस समय गुठने टिका कर बैठे होंगे प्रभु लेकिन वो लोग रेडी नहीं हो प्रभु के लिए वो अपनी चाउंक के लिए प्रातना कर रहे होंगे प्रभु मुझे ये चाहिए प्रभु मेरा परिवार मेरे बच्चे मेरी दुनिया नोकरी के लिए प्रातना कर रहे होंगे कोई छोकरी के लिए प्रातना कर रहे होंगे लड़के लो प्रभू एक अच्छी लड़की मिल जाए लेकिन प्रात्ना में होने का मतलब यह नहीं कि उठा लिया जाएंगे हम उठा लिया वो ही जाएगा जो उसके साथ चलेगा अलेलुया तो बाइबल में प्रभीशमस ने सपष्ट का दो खेत में होंगे काम करते हुए एक उठा लिया जाएगा उसने वो तो प्रात्ना करी नहीं रहाए है वो खेत में अगर आप खेत में भी हो तो भी आपको रेडी रहना है मैं तैयार हूं प्रभू मैं इमानदा हूं प्रभू खेत के अंदर भी लालच मेरे अंदर नहीं है जो शैतान की काम है मेरे अंदर नहीं है शैतान की काम तो प्रगट है क्रोध, इश्या, गमंड हर परकार की बुराई हैं उसके अंदर है लेकिन पुईतात्मा का जो फल है अगर आप काम कर रहे हो तो पोईत्रात्मा काफला आपके अंदर दीरज आपके अंदर है प्रेम आपके अंदर है, ये सारी बाते आपके अंदर है उस समय आप प्रात्ना में हो या नहीं, इसे मतलब नहीं रखता है उस समय आप प्रभू के साथ जुड़े होने चाहिए इसलिए कहीं बार हम सोच सकते प्रभू ऐसा करना उस दिन में प्रात्ना में होना चाहिए प्रभू मुझे प्रात्ना में रखना उस दिन में प्रात्ना में होगा तो कितना अच्छा होगा मैं तो उठा लिया जाओंगा, नहीं सोच लीजी, आप रात्मा में छोड़ दे गए लेकिन दूसरा काम करते वे उठा लिया गया गाड़ी ड्राइविंग कर रहे हैं वहां से उठा लिया गया केत में बोने के लिए चले गया उस से मैं उठा लिया गया प्रवु उस दुलहन को चाता है जो रेड़ी है, हमेशा जो ठकेवे नहीं है इससे कि हम क्या देख रहे हैं काम करना मत छोड़े लेकिन अपने कामों के साथ हम प्रवु को प्रसंद करें, अलेलुया जो भी हम करते हैं उस समय हम खुदा को खुश करें वो काम करें जो हमारा जिससे खुदा प्रसंद होता है आयम प्रवु से प्रात्ना करें कि प्रवु जब आपका गुप तागमन होगा मैं आपके लिए त्यार हो पाओं, साहता करें मैं अपने आपको तियार कर सुको ँसायता करे, आपका आत्मा मुझ में हो आयम प्रातना करे चाहे आप काम कर रहे हो चाहे खेद में हो, चाहे ओफिस में बैठे हैं कुछ भी कर रहे, अगर आप त्यार हैं आप उठा लिए जाएंगे आयम प्रातना करे